देखिए फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही सुंदर ड्रेस बनाएँगे जिसमें स्कर्ट होगी और क्रॉप टॉप होगा। तो देखिए दो मीटर मेरे पास ये नेट है, डिज़ाइनर नेट है, और ये पाँच मीटर मेरे पास प्लेन नेट है, चार मीटर इसकी लाइनिंग है, और ये देखिए चार ही मीटर हमारे पास साटन है। देखिए फ्रेंड्स, मैं अब आपको स्कर्ट का डिज़ाइन दिखाती हूँ। तो ब्लाउज़ का जो है इसमें से जो मैं टॉप बनाऊँगी उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूँगी, तो बिल्कुल सेम उसी के अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। और मैं इस पर अब आपको स्कर्ट का दिखाती हूँ। जैसे देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे पास कमर है, ये देखिए, और ये हमारे पास फुल इस तरह फुल फ्लेयर में इस तरह चलेगी, ये देखिए। और फ्रेंड्स ये हमारा बीच से ये देखिए इस तरह करके ओपन होगा, बीच से ये हमारा इस तरह ओपन होगा यहाँ पर। और फ्रेंड्स इसकी आधी दूरी तक हमारा ये जो डिज़ाइनर कपड़ा है वो कुछ इस शेप में लगा होगा। ये देखिए यहाँ तक तो ये तो हमारा बंद रहेगा और ये जगह हमारी आगे से ओपन रहेगी। तो ये जो कपड़ा है ये इसी शेप में हम काट के अपने नेट के ऊपर अटैच करेंगे और बाकी सब नीचे साटन लगेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जगह पर हमें ये यहाँ तो आधी दूरी तक हो गया। हमारी स्कर्ट की जो लंबाई है वो तो थर्टी एट है और कमर हमारी थर्टी टू है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे पास पाँच मीटर नेट है। तो ये देखिए मैंने इस पूरी नेट को चार तह में फोल्ड कर रखा है। ये देखिए एक दो तीन चार, चार तह में फोल्ड करके बिल्कुल इक्वल कर रखा है। और करने के बाद फ्रेंड्स मैं इसका ये देखिए इस तरह करके कोन बना लूँगी। अब देखिए फ्रेंड्स, कोन मैंने बना लिया है। ये देखिए इसमें दो हिस्से खुले हैं, दो हिस्से बंद हैं और मेरी साइड पे पूरा बंद है। अब फ्रेंड्स देखिए हम क्या करेंगे, हमारे पास हिप छत्तीस है तो छत्तीस को हम छः से भाग करेंगे और एक उसमें बढ़ाएँगे तो हमारे पास सेवन हो जाएगा। तो हम पूरी गोलाई ये देखिए ये सेवन की ले लेंगे और नीचे हमारे को जो लंबाई है वो थर्टी एट लेनी है, उसमें हम एक बढ़ाएँगे थर्टी नाइन। तो ये देखिए थर्टी नाइन हमारा यहाँ आ रहा है। पूरी गोलाई को काटेंगे और ऊपर वाली भी काटेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये घेर कट चुका है नेट का। अब हम साटन का घेर काटते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, साटन का घेर काटने के लिए हमें क्या करना होगा कि अपनी साटन में सबसे पहले ऐसे करके थर्टी एट लंबाई थी, एक बढ़ा के थर्टी नाइन पे पहले एक तो यहाँ मार्किंग करेंगे हम। ये देखिए ये मैंने कर दी है। और फिर उसके बाद फिर जितनी हिप है उसे हम तीन से भाग करेंगे तो हमारी हिप छत्तीस है तो देखिए तीन से भाग किया तो हमारे पास बारह आएगा। एक मार्जिन के लिए तेरह लेके इसे आगे तक डबल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अपने हमने साटन के घेर का भी कोन बना लिया, लेकिन इसे हम सिंगल काटेंगे, नेट को हमने डबल काटा था। अब फ्रेंड्स देखिए हमने छत्तीस को तीन से भाग किया और एक बढ़ाया, तो ये अब हम तेरह की गोलाई करेंगे। ये देखिए अब हम तेरह तेरह की ये गोलाई बनाएंगे।
अब इसके नीचे फ्रेंड्स अब हम पूरा थर्टी नाइन लेंगे। ये हम पूरा थर्टी नाइन लेके इसे काटेंगे और आगे के कपड़े से यहाँ पर जोड़ डालेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी डिज़ाइनिंग काटेंगे। तो डिज़ाइनिंग काटने के लिए हम सबसे पहले देखिए, ये तो मैंने सिंगल न्यूज़पेपर लिया है, हम चार तह में अपना कपड़ा लेंगे, जैसे हमने अपनी नेट को चार तह में लिया था उसी प्रकार। तो देखिए हमारी हिप छत्तीस है, छत्तीस को हमने छः से भाग किया और एक बढ़ाया तो ये हमारे पास सात आ जाएगा। तो पहली गोलाई हम बनाएंगे सात की, जैसी हमने नेट में बनाई थी। तो ये देखिए, ये तो हमारी सात की गोलाई हो गई। अब फ्रेंड्स देखिए, बीच का तो हमारे को जो ये जगह लेनी है, ये जितनी हमारी लंबाई है उसका आधा लेनी है, तो अड़तीस का आधा साढ़े उन्नीस आएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये साढ़े उन्नीस हम यहाँ साढ़े उन्नीस लेते हैं, बिल्कुल पूरा साढ़े उन्नीस आ रहा है। और फ्रेंड्स यहाँ की साइड जो ये वाली जगह लेनी है हमें, तो हमें जितनी हमारी ये लंबाई है उसके तीन पार्ट करेंगे, तो अड़तीस के हम तीन पार्ट करेंगे तो ये हमारे पास साढ़े बारह साढ़े बारह आ जाएगा। तो अब हम जो ये ऊपर वाला पार्ट लेंगे वो साढ़े बारह लेंगे। तो ये देखिए, अब हम साढ़े बारह की गोलाई बनाएंगे। इस तरह काटेंगे, डिज़ाइन बहुत आसान हो जाएगा काटना। तो ये देखिए, हमने एक गोलाई साढ़े बारह की की। फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आने के बाद इस जगह से बस यूं करके कोना उठा देंगे, ये देखिए। और अब हम इसको काटेंगे और इसको काटेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, अपनी हम इस नेट को हमने सबसे पहले उल्टा किया, देखिए सीधा हिस्सा अंदर कर दिया, उल्टा हिस्सा हमने बाहर किया और करके ये देखिए इस तरह करके चार तह में हमने फोल्ड कर लिया। बंद हिस्सा मैंने अपनी तरफ रखा है। अब मैं क्या करूँगी, ये जो डिज़ाइनिंग है ये देखिए, इस डिज़ाइनिंग को ये देखिए बिल्कुल इसके ऊपर रख देंगे। ये इतना ही मोड़ा है जहाँ तक ये मेरी डिज़ाइनिंग आ जाए। और फ्रेंड्स अब हम इस पर अपनी मार्किंग करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस पे मार्किंग वैसे दिखाई नहीं दे रही है, मैं इसे रखे रखे ही काट लेती हूँ। तो ये देखिए, अब हम यहाँ से काटना शुरू करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने अपना नेट का एक घेर लिया और ये देखिए इस तरह पूरा बिछा लिया। और अब हम क्या करेंगे, ये देखिए हमने काटे थे डिज़ाइनर नेट के। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पूरा सेट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, देखिए अब हमारे को ये देखना है कि ये देखिए अब हमारे को इसके ऊपर इसको चिपकाना है। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हम इसको फूलों के अकॉर्डिंग, देखिए यहाँ पे फूल है, फिर यहाँ एक डंडी है, इसके अकॉर्डिंग ऐसे चलते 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 हुए इसकी कटिंग शुरू करनी है। ये देखिए इस तरह डिज़ाइन में कटिंग करेंगे। तो मैं अब आपको कटिंग करने का तरीका दिखाती हूँ। देखिए यहाँ से शुरू कर लेते हैं हम।
ये देखिए जहाँ जहाँ हमारा डिज़ाइन आता जाएगा ये उसी शेप में हम इसकी कटिंग आगे बढ़ाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे कटाव ये देखिए काट दिए हैं। अब अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे अटैच करेंगे तो ये भारी है, मोती वाले नेट है तो खसक जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हर उसके ऊपर फूल के ऊपर ये देखिए इस तरह करके ग्लू से चिपका देंगे, थोड़ी देर के लिए रखेंगे, उसी में ये नेट अच्छी तरह चिपक जाएगी इसके साथ। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे ग्लू लगा के रखे थे ये सारे, और ये देखिए मैंने किनारे पर नहीं जोड़ा है ग्लू से, किनारा मैंने खुला ही छोड़ा है क्योंकि यहाँ सिलाई लगेगी दोनों पोर्शन को मिला के, तो ये हो जाएगा इसके अंदर ही। और ये देखिए ऊपर वाला हिस्सा भी छोड़ रखा है, ये भी जो है अभी सिलाई लगेगी तो उसमें चला जाएगा। ये देखिए अब हम इसको इस तरह पकड़ेंगे, ये देखिए ये हमारा चिपक गया। ये देखिए ये वाले हिस्से खुले हुए हैं, बस सिर्फ फूल फूल चिपके हुए हैं। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि ये धोने के तुरंत बाद ही, एक तो जल्दी से ये ड्रेसें धुलती नहीं हैं, और धुलती भी हैं तो ड्राई क्लीन वगैरह होती हैं तो इतनी जल्दी उतरते नहीं हैं ये। और अगर फिर भी देखो फैंसी कपड़े उतर जाएं तो वापस ग्लू से फिर चिपका दो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। और फ्रेंड्स देखिए अब ये हमारे दोनों पोर्शन पे मैंने ग्लू से पंद्रह बीस मिनट के लिए मैंने रखा और ये देखिए इसके ऊपर चिपक गए हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसके पीछे का हिस्सा हमारा बंद रहेगा और आगे का हिस्सा जो है यहाँ से नीचे चाक खुल जाएगा। तो पहले हम इसको नेट को एक के ऊपर एक रखते हैं और पीछे वाले हिस्से को बंद करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, अपने हम साटन का घेर लेंगे और ये देखिए हमने इसमें जोड़ लगा दिया और जोड़ लगा के मैंने इसको बैठा दिया, ये देखिए प्रेस की सहायता से इस तरह। अब क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स ये जो हमारा पीछे वाला पोर्शन है, अब हम इसमें ये देखिए अपनी कैंची की सहायता से एक कट डाल लेंगे पहले। ये हमारा पीछे का पोर्शन है, ये देखिए ऐसे रखेंगे हम इसको। और ये हमने अपने आगे वाले पोर्शन में, नेट के पोर्शन में ये देखिए जोड़ लगा लिया। अब मैं आपको दिखाती हूँ कितना खूबसूरत लगेगा ये। ये देखिए ये हमारा यहाँ पे ये इस तरह आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स ये ऐसे चला जाएगा। ये जब इसके जो फ्रिल्स आएंगी ये उसके अंदर पूरा जोड़ छुप जाएगा, देखने में लगेगा नहीं कि यहाँ पे जोड़ है। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, अपने इसके ऊपर शाटन के ऊपर रख के ये देखिए इस तरह करके पूरी कमर को अटैच करेंगे इस तरह।
देखिए फ्रेंड्स, कमर पे मैं पूरी तरह अटैच कर चुकी हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये तो मैं फ्रंट और बैक वी शेप में डाल रही हूँ, इसलिए मैंने ये जोड़ जो है एक पीछे डाल दिया और एक मैं बीच में डालूँगी। अगर आप इसको थोड़ा सा अलग करना चाहें तो आप इसको इस तरह भी बना सकते हैं, बहुत सुंदर लगेगा। और फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, ये देखिए, ये जो हमारा फ्रंट है, अब इसमें इतनी दूरी पर हम अपनी चेन डालेंगे और बाकी इतना एरिया हम इसका यहाँ तक, जहाँ तक हमारा डिज़ाइन आ रहा है यहाँ तक का बंद करेंगे और बाकी हम इसका चाक खोलेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम अपनी बेल्ट बनाएंगे। तो बेल्ट बनाने के लिए बत्तीस कमर है हमारे पास तैयार। तो ये देखिए, बत्तीस का आधा हमारे पास सोलह हो जाता है। ए, ये देखिए, ये हमें एक इंच की लूजिंग रखनी है फ्रेंड्स, क्योंकि हुक हमारा ऐसे करके थोड़ा सा आगे पीछे होके लगेगा, तो एक इंच की लूजिंग रखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, ये देखिए हमारे पास ये नेट का कपड़ा है, ये देखिए इस नेट के कपड़े पे हम इसको अटैच करेंगे। ये पहला फूल छोड़ देते हैं और यहाँ से लेके ये देखिए, अब देखिए फ्रेंड्स, हमने अपनी बेल्ट पे सिलाई लगा ली। देखिए फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। अब हमें क्या करना है, देखिए इस साइड का हमें ऊपर रखना है और इस साइड हमें नीचे रखना है। इस तरह रखेंगे हम तो हमारी फ्लावर भी मैच हो जाएगा इसके साथ। ये इस तरह रखेंगे फ्रेंड्स हम। ये देखिए अब हम इसको ऐसे करेंगे और हमारे पास हम देखेंगे हमारी कमर कितनी है। तो देखिए बत्तीस हमारे पास बिल्कुल तैयार कमर है। तो बत्तीस का फ्रेंड्स आधा हमारे पास हो जाता है सोलह और सोलह का आधा हमारे पास आठ। तो ये देखिए हम इस तरह करके आठ इंच पे ये कट लगाएंगे और लगाने के बाद अब हम देखिए अभी हमने चेन लगाई नहीं है और यहाँ से रख के, यहाँ से रख के इसे जहाँ हमारा ये आठ इंच तक आ रहा है ऐसे सिल देंगे, इधर भी और इधर भी। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने आधा ये देखिए मैंने कट लगाया था यहाँ तक का सिल दिया और इसके दूसरी साइड का भी सिल दिया। सिलने के बाद ये देखिए अब हम इन दोनों को मिला के इस जगह बीचों बीच भी एक कट का निशान लेंगे और ये जो कट का निशान है इसको हम ये जो जोड़ है इस पर इस तरह करके लेंगे। ये देखिए, ये देखिए अब हमारे पास ये जगह जो थोड़ी सी ढीली आ रही है, अब हम इस जगह अपना ये देखिए इस तरह करके प्लेट्स डालेंगे थोड़ी थोड़ी दूर पे। ये देखिए, ये देखिए बस दो तीन ही प्लेटें आएंगी, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हल्का सा।
अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी चेन लगाएँगे। तो देखिए चेन लगाने के लिए इस तरह करके सात इंच पर हम इस तरह निशान लगा लेंगे। और ये हमारे पास फ्रेंड्स इनविजिबल जो कंसील्ड चेन होती है वो है। ये देखिए इस तरह का लॉक होता है इसका। अब हम इसको पहले खोल लेंगे और खोल के ये देखिए इस तरह करके ऐसे चपटा कर लेंगे बिल्कुल कपड़े की तरह। ये देखिए, और ये जो जगह है इसमें ही अंदर को सिलाई डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल चपटा करके ये देखिए, ये देखिए इसको इस तरह फैलाते जाएंगे। ये देखिए जैसे इस साइड लगाई है ऐसे ही एक साइड में लगा चुकी हूँ। अब फ्रेंड्स इसको हम बंद करते हैं। ये देखिए, और बंद करने के बाद ये देखिए फ्रेंड्स ये बिल्कुल हमारा ये जगह बंद हो गई। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा यहाँ कि कुछ चेन लगी हुई है। फ्रेंड्स जहाँ पे ये हमारा चैन का एंड आया था, यहाँ हमारा चेन का एंड आया था, यहाँ से हम बंद करना शुरू करेंगे इस जगह को। ये देखिए अब आगे का पोर्शन हम बंद कर रहे हैं और जहाँ तक ये हमारा डिज़ाइन है यहाँ तक हम इसे बंद कर देंगे। ये देखिए एक तरफ थोड़ा डिज़ाइन छोटा है, एक तरफ बड़ा। ये देखिए, ये देखिए अब हम इसको ये देखिए फ्रेंड्स चेन लग के रेडी हो गई है और फ्रंट में ये देखिए हमारा ये हिस्सा बंद हो गया है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये हमने बंद कर दिया है। अब हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, आगे का हिस्सा हमने बंद कर लिया है। ये देखिए चेन भी लग गई है। अब हमें क्या करना है कि ये जो पोर्शन है हमारा, इसको हम अलग फोल्ड करेंगे ऐसे करके, और इसको हम अलग फोल्ड करेंगे इस तरह करके। और फिर फ्रेंड्स ये जो नीचे का पोर्शन है, इसमें आप चाहें तो पीको करा लें और अदरवाइज़ आप इसको इस तरह बिल्कुल बारीक बारीक मोड़ लें। और लंबाई से एक्स्ट्रा तो कुछ है नहीं, अगर फिर भी देख लेना ऊंचा नीचा हो तो आप इसे पीको करा लें। और फ्रेंड्स देखिए अब हमें इसकी ये बेल्ट जो हमने बनाई है, देखिए ये बिल्कुल तैयार हमारे पास बेल्ट इस तरह आई है। ये देखिए हमें सोलह तैयार चाहिए और ये साढ़े सोलह तैयार आ रही है। अभी हम फ्रेंड्स एक हुक लगाएंगे यहाँ पे, ये इस जगह पे एक हुक इस तरह करके लगाएंगे आगे पीछे करके, जिसके नीचे ये चेन हमारी छुप जाएगी इस तरह करके। और फ्रेंड्स एक चीज़ और, अगर ये आपको ऐसा लगे कि ये कमर लूज़ है तो इसको आपको कहीं से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यहाँ पर साइड में ही एक प्लेट इस तरह करके डाल दें और एक प्लेट इस साइड डाल दें, ना आगे कुछ करना है ना पीछे कुछ करना है। तो अब हम एक पट्टी काटते हैं इसकी साटन के कपड़े की। देखिए ये ढाई इंच, दो इंच हमारे पास तैयार है, तो हम तीन इंच की पट्टी काटेंगे और ऊपर से लगा के अंदर मोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स स्कर्ट बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। ये देखिए आगे से ये इस तरह है और ये देखिए ये हमने चाक खोल रखे हैं और मैं आपको बैक साइड इसकी दिखाती हूँ। ये देखिए ये बैक साइड इस तरह आएगी। ये देखिए दोनों बैक साइड अलग है और आगे से ये हमने ये देखिए ये मिला रखा है, ये देखिए। और फ्रेंड्स देखिए बेल्ट मैंने आपको लगाना दिखाया था, ये पट्टी लगा ली थी, फिर हमने एक पट्टी ये देखिए काटी और काट के उसे ये देखिए यहाँ से रखा और अंदर फोल्ड कर दिया। और फ्रेंड्स देखिए इसमें हमने केन भी लगा रखी है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ तक तो ये खुलेगा, तो इसलिए हमें यहाँ केन नहीं लगानी, केन हमने ये देखिए ऊपर ऊपर लगा रखी है। तो इसको लगाने का तरीका बहुत ही आसान है। ये देखिए ये बहुत सिंपल है, मैं आपको ऐसे बताऊंगी तो उससे ही आपको आ जाएगा। ये देखिए जैसे हमने इसकी ये जगह नापी तो ये हमारे पास सोलह है, तो फ्रेंड्स हमने सोलह इंच लेने के बाद एक नीचे से तो तीस इंच का कपड़ा लिया और ऊपर से सोलह लेके इस तरह ए शेप में काट दिया। और काटने के बाद ये देखिए केन को ये देखिए इस तरह प्लेट्स डाल डाल के पूरे में अटैच कर दिया। और फ्रेंड्स जो ये हमारी बेल्ट की पट्टी थी, फिर हमने बेल्ट की पट्टी में इसे अटैच किया। बिल्कुल सिंपल है और बहुत ईजिली आप इसको लगा पाएंगे।
ये देखिए, और ये देखिए यहाँ पे मैंने एक हुक लगा रखा है जिससे कि ये चेन खुले ना। ये देखिए चेन खुल गई और फिर हम इसको यूँ बंद करेंगे और इसको चेन को ऐसे चढ़ा लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम, अब आप देखिए टॉप देखें इसका, ये देखिए इसकी मैंने पूरी कटिंग की और स्टिचिंग की पूरी वीडियो डाल रखी है, स्टेप बाय स्टेप सिखा रखा है। प्रिंसेस कट टॉप है ये फ्रेंड्स, ये देखिए, और बैक साइड आप ये देखें, और इसमें साइड में चेन है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट्स लिखना, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।